नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राकेश और आप देख रहे हैं गो टू ऑनलाइन। अगर आपका मोबाइल खो गया है और आपके मोबाइल के अंदर जियो का सिम था तो इस video में मैं बताने वाला हूँ आप अपने सिम को घर बैठे कैसे लॉक कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि ऐसी ही जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहें। तो खोए हुए सिम कार्ड को कैसे लॉक करना है तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। मैं आ गया हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको किसी के मोबाइल में, चाहे आपके फैमिली मेम्बर का हो या किसी फ्रेंड का हो, किसी के मोबाइल में आ, जो है माई जियो ओपन कर लेना है। बशर्ते उस मोबाइल में जियो का सिम होना चाहिए। तो माई जियो ओपन करने के बाद में आप जो है किसी भी नंबर से माई जियो को लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको नज़र आएगा और आपको क्या करना है, ऊपर थ्री बार पर क्लिक कर देना है। यहाँ थ्री बार दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर के नीचे और यहाँ सेटिंग एंड प्रोफाइल का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, तो प्रोफाइल एंड सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा है, मैं यहाँ मार्क कर देता हूँ, लॉस्ट सिम ब्लॉक और रिप्लेस it, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर वह मोबाइल नंबर आपको देना है जो सिम कार्ड आपको लॉक करना है, उस सिम कार्ड का यहाँ पर आप नंबर दे दीजिए और नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर दीजिए। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद में उस सिम को आप कुछ डिटेल दे करके वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पर सेलेक्ट कैटेगरी पर क्लिक करेंगे तो आप क्या डिटेल भरना चाहेंगे, अपनी date of birth, register email ID, alternate number या लिंक नंबर। तो यहाँ सबसे आसान तरीका है डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ में वही डेट ऑफ बर्थ डालनी है जो आपके आधार कार्ड में है। तो मैं यहाँ से ईयर चुन लेता हूँ। तो मैंने मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दी है और नीचे आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में देखिए जो मेरी सिम से जो नंबर लिंक हैं वो सारे नंबर यहाँ पर शो हो रहे हैं और मेल आईडी शो हो रही है। आप किस नंबर पर ओटीपी लेना चाहेंगे वो नंबर यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ से जो मेरा बहत्तर वाला नंबर है उस पर मैं ओटीपी लेना चाहूँगा। तो मैं यहाँ से बहत्तर वाला जो नंबर है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ जिस पर मुझे ओटीपी लेना है और यहाँ मैं जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में हमारे लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और वो ओटीपी यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। तो मैं यहाँ ओटीपी डाल देता हूँ सोलह अड़तालीस बयालीस, सोलह अड़तालीस बयालीस। ओटीपी डाल के आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद में आप थोड़ा सा वेट करेंगे, प्रोसेस हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर आपका पी यू के नंबर शो हो जाएगा और इसके बाद में आपको जो है रीज़न देना है कि इस सिम को आप क्यों बंद कराना चाहते हो। तो यहाँ पर सेलेक्ट रीजन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर सिम डिवाइस लॉस्ट इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक करोगे आपका सिम लॉक हो जाएगा और आप तीन महीने से पहले इस सिम को अगर निकलवाना चाहते हो तो निकलवा सकते हो, अन्यथा तीन महीने बाद ये परमानेंटली ब्लॉक हो जाएगा।
इस तरह आप खोए हुए सिम कार्ड को आसानी से घर बैठे लॉक कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।